नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। कभी बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के सबसे करीबी सिपाह सालार रहे Rcp Singh यानी कि रामचंद्र प्रसाद सिंह अब नई पार्टी बनाएंगे। जी हां, Rcp Singh के बारे में कहा जा रहा है कि उनका मोह बीजेपी से भंग हो चुका है और आने वाला 2025 के विधानसभा चुनाव वे अपनी पार्टी के बैनर तले लड़ेंगे और बिहार के ज़्यादा से ज़्यादा विधानसभा क्षेत्रों में अपना उम्मीदवार उतारेंगे और इसकी तैयारियां वे जोर शोर से कर रहे हैं। अगले कुछ दिनों में उनकी नई पार्टी का ऐलान हो जाएगा। तो ये एक बड़ी खबर है बिहार की राजनीति के लिए और बिहार की सियासत पर इसका क्या कुछ असर पड़ेगा ये हम जानते हैं सीनियर जर्नलिस्ट संतोष कुमार जी से। संतोष जी, वो कहावत है ना कि बे बेल के मारे बबूल तर और बबूल के मारे बेल तर, तो Rcp Singh चक्कर लगा रहे हैं नीतीश जी के से के बाद बीजेपी, बीजेपी के बाद अब अपनी पार्टी, तो ये क्या हो रहा है?
देखिए, जब भी चुनाव का मौसम आता है, विधानसभा चुनाव का आता है, तो कुकुरमुत्ते की तरह नई नई पार्टियां आती है। मतलब नई नई पार्टी बन जाती है, हर विधानसभा से अपने कैंडिडेट देते हैं। एक प्रकार से देखा जाए कि जिस प्रकार से मेला लगता है ना, तो दुकानदारी, मिठाई का दुकान लग जाता है। दुर्गा पूजा मेला घूमने जाते हैं तो दुकान, हर कोई अपना दुकान लगा देता है, कोई चाट का तो कोई मिठाई का तो कोई खिलौना का। तो उसी प्रकार से जब चुनाव का मौसम आता है तो इसी प्रकार से दुकान सजने शुरू हो जाते हैं। और इसमें कई राजनीतिक दल का स्लीपर सेल के रूप में लोग काम करते हैं। कई भी राज, सभी पार्टियों का अलग अलग स्लीपर सेल होता है। केवल आतंकवादियों का ही स्लीपर सेल नहीं होता है, राजनीतिक आतंकवादी भी होते हैं, राजनीतिक दलों का भी स्लीपर सेल होता है।
जी जी।
एक ज़माना हुआ करता था कि लालू प्रसाद के भी स्लीपर सेल हुआ करते थे। आनंद मोहन के बारे में बोला जाता है कि लालू प्रसाद के स्लीपर सेल के रूप में काम करते थे, और भी कई लोग काम करते थे। उसी प्रकार से nitish kumar जी का भी स्लीपर सेल काम करता है। और भारतीय जनता पार्टी तो इसके माहिर की माहिर है इसमें। उसके तो स्लीपर सेल पूरे देश भर में, हर राज्य में, हर विधानसभा में काम करते रहते हैं। जैसे आपने देखा होगा 2020 के चुनाव में चिराग पासवान स्लीपर सेल के रूप में काम कर रहे थे, हनुमान भी बोलते थे और nitish kumar को पटकनी देने की भी तैयारी कर रहे थे। 2020 के चुनाव में भूपेंद्र यादव, nityanand rai और अमित शाह की तिकड़ी ने nitish kumar को पटकनी देने की जो रणनीति बनाई थी उसमें तो काफ़ी हद तक सफल हुए वो। थोड़ा सा से गड़बड़ा गया कि चिराग पासवान 20-25 सीट नहीं जीत पाए, अगर जीतते तो nitish kumar की सत्ता से बेदखली बीस में ही हो जाती। तो उसी प्रकार से 24 अभी 25 का चुनाव है, तो 25 के चुनाव के लिए भी नए नए आपने देखा होगा, एक प्रशांत किशोर भी अपना दुकान सजा चुके हैं, अब आरसीपी दुकान सजाने की तैयारी कर रहे हैं, ओवैसी की अलग दुकान सजती है, बसपा की अलग सजती है, रामबदन राय एक पूर्व एमएलसी है, उन्होंने भी अपनी दुकान सजाने के लिए तैयारी कर ली है कर्पूरी जनता दल के रूप में। तो इसी प्रकार से कितनी पार्टियां हैं, शिवसेना, झारखंड मुक्ति मोर्चा, मतलब मुझे लगता है कि बिहार में नहीं भी तो लगभग 25 से 30 पार्टियां ऐसी होती है जो कि अपनी दुकानदारी चलाती है और जिनको भाजपा से टिकट नहीं मिला, कांग्रेस से टिकट नहीं मिला, राजद से टिकट नहीं मिला, जदयू से टिकट नहीं मिला, तो वो सब वही जो दुकानदार सजे हुए वहाँ से जा कर के अपना टिकट लेते हैं, चुनाव लड़ते हैं। तो आरसीपी भी उसी तरह से अपना दुकानदारी, दुकान खोल रहे हैं, दुकान कहिए, दुकान कहिए, मॉल कहिए, खोल रहे हैं और उसमें अपना उनका दुकानदारी चलेगी विधानसभा चुनाव में।
जी।
क्योंकि जनता दल यू में nitish kumar के बाद सर्वे सर्वा वो थे। nitish kumar की जितनी नहीं चलती थी उससे ज़्यादा आरसीपी की चलती थी। आरसीपी का फ़ोन जाता था, मतलब नीतीश जी फ़ोन करते थे तो भले नहीं काम होता था, लेकिन आरसीपी अगर फ़ोन कर दिए किसी आईएएस अधिकारी को, किसी आईपीएस को, तो दो मिनट में काम होता था। ये जलवा था। लेकिन वो देखिए, वो भाजपा में चले गए। भारतीय जनता पार्टी ने उनको किस प्रकार से nitish kumar से अलग किया, ये जग जाहिर है। उनके माध्यम से नीतीश जी का पार्टी तोड़ने का प्रयास किया गया। नीतीश जी और मंत्री भी वो अपने मन से बन गए। नीतीश जी की न इच्छा न रहते हुए भी वो मंत्री बन गए केंद्र में। उनको अध्यक्ष पर छोड़ना पड़ा, उसके बाद पार्टी भी छोड़ना पड़ा।
बिल्कुल संतोष जी, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि Rcp Singh nitish kumar के इतने करीबी थे, अब पार्टी बना रहे हैं तो जाहिर है कि nitish kumar के ही लुटिया डुबाएंगे।
देखिए, निश्चित तौर पर आरसीपी जनता दल यू के एक एक कार्यकर्ता से जुड़े हुए हैं। जितना nitish kumar नहीं जुड़े हुए उतना आरसीपी जुड़े हुए हैं। सबको जानते हैं कि कौन किस क्षेत्र में कितना प्रभाव डालेगा, कौन कितना वोट काट सकता है, किस विधानसभा में। एक एक विधानसभा के एक एक कार्यकर्ता को नाम से जानते हैं, बाई फेस पहचानते हैं आरसीपी। तो आरसीपी अगर चुनाव लड़ेंगे, पार्टी खड़ा करेंगे, तो नुकसान किसका पहुंचाएंगे? वो तो नीतीश जी का ही नुकसान पहुंचाएंगे। जिस प्रकार से 2005 के चुनाव में रंजन यादव ने, लालू प्रसाद से जब रंजन यादव अलग हुए तो वो स्लीपर सेल के रूप में उन्होंने काम किया भाजपा का और nitish kumar का, और लालू प्रसाद को सत्ता से बेदखल किए। वे हर विधानसभा क्षेत्र में जानते थे और उन्होंने उसी तरह से कैंडिडेट दिया जो लालू प्रसाद का वोट काट सके। तो आरसीपी भी उसी रूप में काम करेंगे। मुझे लगता है कि वो भाजपा के स्लीपर सेल के रूप में काम करेंगे, भाजपा से लगातार जुड़ जुड़े हुए हैं और वो उनका पार्टी का गठन और उनके द्वारा कैंडिडेट का दिया जाना, मुझे लगता है कि nitish kumar को ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा। जिस प्रकार प्रशांत किशोर अगर कैंडिडेट देंगे तो वो nitish kumar के साथ लालू प्रसाद को भी नुकसान पहुंचाएंगे। आप देखते होंगे कि प्रशांत किशोर कभी भाजपा के खिलाफ कोई ऐसा कैंडिडेट देने की बात नहीं करते हैं कि भाई हम ये कैंडिडेट देंगे, भाई ब्राह्मणों के साथ अत्याचार हुआ है, राजपूतों के साथ अत्याचार हुआ है, भूमिहारों के साथ अत्याचार हुआ है नीतीश जी के सरकार में, भाजपा के सरकार में, कायस्थों के साथ अत्याचार हुआ है, कभी वो नहीं बोलेंगे। वो बोलेंगे मुसलमानों के साथ अत्याचार हुआ है, पिछड़ों दलितों के साथ अत्याचार हुआ है। तो वो नीतीश जी के वोट बैंक और लालू प्रसाद के वोट बैंक पर सेंधमारी की तैयारी कर रहे हैं। उसी प्रकार आरसीपी जब आएंगे तो वो भी nitish kumar और लालू प्रसाद को कोई नुकसान पहुंचाएंगे। आरसीपी ज़्यादातर मुझे लगता है कि नीतीश जी को ही नुकसान पहुंचाएंगे। तो उसी प्रकार मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का स्लीपर सेल का विस्तार हो रहा है, नया नया मोर्चा का खोला जा रहा है। जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में मायावती, मायावती उत्तर प्रदेश में ओवैसी पहले स्लीपर सेल के रूप में काम करते थे, लेकिन उनका भांडा फूट गया, तो अब नया नया मोर्चा कसा जा रहा है।
कुल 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 मिलाकर कुल जी जी कुल मिलाकर कुल मिलाकर आप ये कह रहे हैं कि Rcpsingh nitish kumar को मिट्टी में मिलाकर रहेंगे और 2025 में बीजेपी बिहार में कुछ इस तरह व्यूह की रचना करेगी कि चाह कर भी nitish kumar उसे तोड़ नहीं पाएंगे।
देखिए, चक्रव्यूह की रचना तो हमेशा की जाती है, हर चुनाव में की जाती है, लेकिन nitish kumar मुझे लगता है कि ऐसे राजनीतिज्ञ हैं जो सारे चक्रव्यूह तोड़कर निकलते जाते हैं हमेशा। 2005 के बाद से नीतीश जी को, नीतीश जी के बारे में जो लोग बोले कि भाई वह अस्वस्थ हैं, उन, उन्होंने कहा गलत निर्णय है, लेकिन उनकी जो चुनावी रणनीति रही है वो हमेशा सफल रही है अभी तक, और हमेशा वो मुख्यमंत्री बनते रहे हैं। तो nitish kumar बड़े-बड़े नरेंद्र मोदी की रणनीति हो, चक्रव्यूह हो, या अमित शाह की चक्रव्यूह हो, या जेपी नड्डा का चक्रव्यूह हो, या लालू प्रसाद का चक्रव्यूह हो, सारे चक्रव्यूह को nitish kumar हमेशा ध्वस्त करते आए हैं। अब देखना है कि 25 के चुनाव में वो किस प्रकार का से जो चक्रव्यूह उनके लिए रचा जा रहा है प्रशांत किशोर के रूप में, आरसीपी के रूप में, उस चक्रव्यूह को वो कैसे ध्वस्त करते हैं ये तो वक्त बताएगा। लेकिन nitish kumar चक्रव्यूह ध्वस्त करने के माहिर खिलाड़ी हैं और अपनी रणनीति में वो हमेशा सफल रहते हैं।
लेकिन आ, आपको ये लगता है कि जो भतीजा है बिहार की सियासत में जो अहम किरदार निभाता है वो इसीलिए साइलेंट है कि चाचा मजबूर हैं और चाचा देर सवेर हमारे साथ ही आएंगे, उनके पास और कोई चारा नहीं है?
देखिए, चाहे भतीजा हो, चाहे चाचा अमित शाह हो, चाहे भतीजा तेजस्वी हो, सब नीतीश जी को के लिए पाँव पसारे बैठे हुए रहते हैं, हाथ पसारे रहते हैं कि नीतीश जी कब उनके पास आए। तो नीतीश जी की रणनीति है, चुनावी रणनीति, तभी तो चाहे तेजस्वी हो या अमित शाह हो, हमेशा एकदम पलके बिछाए रहते हैं कि मेरे साथ रहिए तो मेरे साथ रहिए। तो कैसे नीतीश जी को आप गलत कर सकते हैं, उनकी रणनीति को कैसे गलत कर सकते हैं?
Rcp singh का पार्टी बनाना क्या उनकी उस महत्वाकांक्षा को भी दर्शाता है कि वे बिहार के मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं? क्या बीजेपी ने उन्हें लॉलीपॉप दिया, जैसा आपने कहा कि वो स्लीपर सेल का काम करेंगे, तो स्लीपर सेल भी तो कुछ चाहेगा ना बदले में?
तो बोले, मैंने बताया ना, चुनाव से पहले बड़े बड़े वादे किए जाते हैं इंटरनल रूप से कि आप ये कर लीजिए। तो चिराग पासवान को भी इसमें क्या बोला गया था भाई कि भाई आप इतना सीट लाइए तो आपको भी डिप्टी सीएम बनाया जाएगा, लेकिन नहीं सफल हुए। मोहरा बन चला जाता है। चुनाव के समय राजनीतिक दल मोहरा चलते हैं, मोहरा सफल हो गया तो कुछ दे दिया जाएगा, अगर मोहरा फेल हो गया तो फिर कौन पूछता है राजनीति में। हमेशा बोला जाता है उगते सूरज की पूजा होती है, डूबते सूरज की पूजा एक केवल छठ में होती है, बाकी दिन डूबते सूरज की पूजा नहीं होती है। हमेशा उगते सूरज की पूजा होती है। तो चाहे प्रशांत किशोर हों या आरसीपी हों, अगर कुछ सीट जीतेंगे तो उनकी पूजा होगी, नहीं तो फिर किनारे कर दिए जाएंगे। कितने आए और कितने राजनीतिक दल आए और चले गए, जो जीता वही सिकंदर।
जो जीता वही सिकंदर। तो Rcp singh का बीजेपी से मोह भंग नहीं हुआ है, बल्कि Rcp singh BJP के मोहरे हैं और 2025 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी उनका स्लीपर सेल के तौर पर इस्तेमाल करेगी। अगर वे कुछ सीटें लाने में मुख्यमंत्री nitish kumar को मिट्टी में मिलाने में अहम योगदान देंगे तो कुछ मिल जाएगा, वरना गुमनामी के अंधेरे में वरना गुमनामी के अंधेरे में गुम हो जाएंगे। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें।